हाय, आज के इस वीडियो में हम ये समझने वाले हैं कि sensor क्या होता है, full frame camera क्या है, apsc camera क्या है, resolution क्या है, ये सारी चीज़ें आप इस एक वीडियो में समझ जाओगे। ये वीडियो से आपकी जो कैमरा की नॉलेज है वो बढ़ जाएगी और कैमरा का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको समझ में आ जाएगा। तो ये वीडियो जब इतना इंपॉर्टेंट है तो ऑफ कोर्स इस वीडियो को लाइक करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें क्योंकि ऐसे बहुत सारा वीडियोस है जो आप देख सकते हो। एंड ऑफ कोर्स ये जो आपके फ्रेंड्स हैं जो फोटोग्राफर बनना चाहते हैं और अच्छे फोटोग्राफर बनना चाहते हैं उनको ये वीडियो और ये चैनल को शेयर कीजिए। इंस्टाग्राम पे हम बहुत सारे अलग-अलग क्रिएटिव ग्राफिक्स और टिप्स ट्रिक्स ये सब कुछ डालते रहते हैं, कॉन्टेस्ट है, क्यू एन एज है, बहुत कुछ होता है वहाँ पे। तो प्लीज़ हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए और हमें डीएम करके हमारे साथ बातचीत भी कर सकते हैं। जब हम बात करें एक कैमरा की, तो एक कैमरा के अंदर होता है sensor, जहाँ पे इमेज फॉर्म होती है। तो आपके कैमरा के अंदर जो sensor होता है, एक्चुअली आपकी जो इमेज है वो वहाँ पे फॉर्म हो रही है। जो भी लाइट कैमरा के अंदर आती है वो सब्जेक्ट को हिट करके लेंस के थ्रू एंटर होके sensor पर हिट होती है और ये सारी डिटेल्स जो वो लाइट लेके आ रही है, मतलब R G B rays, colours, lights, ये सब कुछ जो डिटेल्स एक लाइट कैरी करके लेंस के थ्रू आती है और आपके sensor को हिट करती है और आपका जो ये sensor है उस इमेज को फॉर्म करता है। तो पहले के ज़माने में जैसे एक नेगेटिव थी, एक फिल्म थी जहाँ पे आपकी इमेज फॉर्म होती थी और वो नेगेटिव बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ होती थी, वैसे ही डिजिटल के ज़माने में, डीएसएलआर के ज़माने में इसी चीज़ को हम लोग sensor का नाम देते हैं और sensor के अंदर आपकी जो ये इमेज है, जो ये सारी डिटेल्स है, वो सारी रिकॉर्ड होती है और एक इमेज फॉर्म होती है। तो आप समझ सकते हो कि आपका जो ये sensor है वो कितनी सारी डिटेल्स रिकॉर्ड कर रहा है और आपकी ये जो हाई resolution, हाई क्वालिटी वाली जो इमेज है वो फॉर्म कर रहा है। जो उसके कलर्स है, जो उसकी dynamic range है, dynamic range का मतलब होता है जो डिफरेंस आता है हाईलाइट्स और शेडोज़ के बीच में, उसकी जो पूरी फ़ोटो की क्वालिटी है, ये सब कुछ आपका sensor अंदर डिटरमाइन कर रहा है, रिकॉर्ड कर रहा है। तो आपका कैमरा का जो sensor है वो बहुत ही इम्पॉर्टेंट पॉइंट है आपके कैमरे का और आपकी फ़ोटो की क्वालिटी को रिकॉर्ड करने के लिए। ये जो sensor है वो megapixels से बना हुआ रहता है और ये जो megapixels होते हैं उससे आपके कैमरा का resolution डिसाइड होता है। resolution का मतलब होता है कि आपके फ़ोटो की क्वालिटी और आपका जो वो फ़ोटो है वो कितनी क्वालिटी लेके आ रहा है, मतलब कितनी डिटेल्स वो लेके आ रहा है। डिटेल्स मतलब कितने कलर्स हैं, ठीक है। कोई कोई कैमरा में कलर्स आपको कम दिखेंगे, कलर्स की जो वेरिएशन है वो आपको कम दिखेगी। क्यों? क्योंकि उसका megapixel कम है और उसका resolution भी कम है। उसके ही सामने कोई कोई कैमरा में आपको कलर्स ज़्यादा दिखेंगे क्योंकि उसका resolution ज़्यादा है।
तो इसके लिए आपका जो ये sensor है, उसकी जो resolution है वो बहुत ही इम्पॉर्टेंट होती है आपके फ़ोटो की क्वालिटी डिसाइड करने के लिए। आज के ज़माने में जो ये डिजिटल कैमरा होता है उसके अंदर जो sensor होता है वो एग्जैक्टली उतना ही बड़ा है जितना आपके नेगेटिव और फिल्म बेस्ड कैमरा में था। जितना साइज़ एक फिल्म बेस्ड कैमरा का था, अगर उतना ही साइज़ आपके डिजिटल कैमरा में है तो उसे हम लोग full frame camera कहते हैं। जो भी full frame camera होगा या कहाँ भी भी अगर आप full frame camera स्पेसिफिकेशंस में देखोगे, मतलब उसका जो sensor का साइज़ है वो उतना ही है जितना फिल्म बेस्ड कैमरा में था, जो जितनी वो नेगेटिव की साइज़ थी। आप बताओगे तो फिर इससे क्या फ़र्क पड़ता है? फ़र्क पड़ता है क्योंकि पहले के ज़माने के जो कैमरा थे, बहुत लोग बोलते हैं कि यार उसकी जो resolution थी, उसकी जो क्वालिटी थी ना, वो आज के ज़माने से बहुत ही बेहतर थी। वो जो फ़ोटो की क्वालिटी थी, अगर आपको उतनी ही फ़ोटो की क्वालिटी आपके कैमरा के अंदर चाहिए तो आपको full frame camera ऑप्ट करना चाहिए जिसका resolution काफ़ी ज़्यादा होता है, उसमें megapixels भी ज़्यादा होते हैं, जिसके वजह से आपको कलर्स की वेरिएशन मिलती है। जो dynamic range है, मतलब जो हाइलाइट्स और शेडोज़ के बीच में पूरा जो फ़र्क दिखता है, वो भी आपको सारी जो डिटेल्स है, जो एक्सपोजर की डिटेल्स है, वो भी बहुत ज़्यादा मिलेगी। और जैसे ही हम बात करते हैं apsc, मतलब एडवांस फोटो सिस्टम क्लासिक, या फिर आप बताइए crop sensor के बारे में, तब हम इसी full frame camera को या इसी full frame sensor को जब हम क्रॉप करते हैं, मतलब काटते हैं, उसको छोटा करते हैं, तब हम लोग ये apsc या फिर crop sensor कहते हैं। मतलब जो आपके सेमी प्रोफेशनल Cameras और जो एंट्री लेवल के कैमरा है उसके अंदर ये crop sensor या apsc sensor लगा हुआ रहता है। जब आप एक sensor को क्रॉप कर देते हो तो उसके अंदर जो resolution होता है, उसके अंदर जो megapixels होते हैं, उसकी जो फ़ोटो की क्वालिटी होती है, जो कलर क्वालिटी होती है, वो सब कुछ रिड्यूस हो जाता है, वो भी सब कुछ कम हो जाता है। फिर आप बताओगे तो फिर क्या ज़रूरत थी यार उसको क्रॉप करने की, उतना ही रहने देते जितना full frame में था, इसकी साइज़ क्यों छोटी कर दी? साइज़ छोटी करने की वजह से आपके कैमरा का जो वज़न है वो भी कम हो जाता है और जो पैसे है वो भी कम हो जाते हैं। पहले के ज़माने में जो कैमरा मिलते थे, अगर उतनी ही क्वालिटी आज के ज़माने में आपको चाहिए तो आपने full frame ख़रीदा, पर काफ़ी लोगों को ये full frame camera बहुत ही एक्सपेंसिव पड़ता था और आज के ज़माने में भी एक्सपेंसिव पड़ रहा है, जिसके वजह से आप crop sensor का इस्तेमाल करते हो। मतलब आप एक हॉबीइस्ट हो या अभी अभी नए नए फोटोग्राफर बने हो या आपका उतना बजट नहीं है इतना सारा स्पेंड करने का, आपके क्लाइंट आपको उतना सारा पैसा नहीं दे रहे, व्हाटसोएवर जो भी रीज़न हो, इसके लिए लोग अभी apsc camera में शिफ्ट कर रहे हैं। तो ये जो full frame कैमरा है, जो sensor है, उसका जो साइज़ है, अगर उसको हम लोग और भी बड़ा कर दें, ठीक है, तो आप जब बात करते हो हेजल ब्लैड कैमरा की, मतलब जो आप प्रोडक्ट फोटोग्राफर होते हैं या बड़े-बड़े जो बैनर्स या पोस्टर्स लगते हैं या फिल्म के जो कैमरा होते हैं, पता है बड़े-बड़े फोटोग्राफर्स हेजल ब्लैड का बड़ा कैमरा यूज़ करते हैं, वो ज़्यादा हैवी होता है। उसका जो sensor होता है वो एक full frame से भी डबल होता है, उतना बड़ा sensor होता है, और जिसकी वजह से आपको वो ट्राईपॉड पे लगा के आप वो फोटोग्राफी उसमें कर पाते हो। तो ये डिफरेंस होता है। आप समझ सकते हो कि जब आप हाई resolution वाला फ़ोटो ले रहे हो तो आपका पर्पस है कि आप एक प्रोफेशनल फोटोग्राफर हो, आप उसकी बड़ी-बड़ी प्रिंट्स करने वाले हो और आपको उस कैमरा की और उस फ़ोटो की एक-एक डिटेल पकड़ में चाहिए। इसके लिए आपने एक full frame कैमरा को ऑप्ट किया है। जो बड़े-बड़े और भी बड़े फोटोग्राफर्स होते हैं वो मीडियम फॉर्मेट कैमरा लेते हैं ताकि उसको और भी डिटेल्स मिले और उसके बड़े-बड़े पोस्टर छपवा सके। जब आपको एक एल्बम में सपोज़ कि तीन बाई चार या चार बाई छः की इतनी छोटी-छोटी प्रिंट करवानी है, तब आप कोई भी कैमरा ले, उसकी तो साइज़ इतनी छोटी दिखने वाली है कि कुछ फ़र्क ही नहीं गिरता है। तो आप APS-C कैमरा ले। जब आप जानते हो कि आपको बड़ी-बड़ी प्रिंट्स करनी है या पूरा का पूरा पेज उस फोटो से भरना है या डिटेल एक-एक चाहिए, तब जाके आप एक full frame कैमरा में इन्वेस्ट करते हो, क्योंकि वो एक एक्सपेंसिव कैमरा है। कौन सा कैमरा कौन सी कैटेगरी में आता है उसके लिए हम लोग ने ये वीडियो बनाया है, आप वो प्लीज़ चेकआउट करिए। उसमें हम लोग ने कैटेगराइज किया है कि कौन सा कैमरा कौन सी कैटेगरी में आता है। इसके ही साथ हम लोग ने एक लेंस का वीडियो भी बनाया है जहाँ पे हम सारे Lenses की बात करते हैं। अब हम ये बात करेंगे कि कौन सा लेंस और कैसे apsc और full frame में कंपैटिबल होता है। जब हम बात करें full frame कैमरा के बारे में तो उसका जो लेंस होता है वो एक 50 mm लेंस होता है। क्यों? क्योंकि उसका जो sensor होता है उसके साइज़ के डायगोनल में आप देखें तो आपको जो साइज़ मिलती है उसके लिए एक 50 mm का लेंस कंपैटिबल होता है एज अ नॉर्मल लेंस। पर जैसे ही आप वो साइज़ को छोटी कर देते हो, मतलब आप sensor को क्रॉप करते हो, आप एक apsc कैमरा में जाते हो, तो यही 50 mm इसके ऊपर टेलीफोटो के लिए काम करेगा, क्योंकि उस sensor के लिए, मतलब apsc sensor के लिए आपको एक 30 mm लेंस की ज़रूरत गिरती है, क्योंकि उसका जो डायगोनल है उसके लिए वो कंपैटिबल है। और जैसे ही आप एक 50 mm का लेंस, माइंड यू सुनिए शांति से, जो ये full frame का कैमरा है उसका जो 50 mm का लेंस अगर आप एक apsc कैमरा के ऊपर लगाते हो तो वो 50 mm की तरह नहीं, वो 80 mm की तरह काम करता है। समझ रहे हो? उसमें एक 1.6x का crop factor लगता है। ये क्या होता है? मतलब ये 50 mm का डेढ़ गुना ज़्यादा आपको इसके ऊपर मल्टीप्लिकेशन होगा, मतलब वो उतना ज़्यादा दिखेगा, उतना ज़्यादा मैग्नीफाई होगा, उतना ज़्यादा टेली चला जाएगा। जो full frame का 50 mm है, अगर आप apsc पर लगाओगे तो फिर 50 mm का जो लेंस है वो 80 mm की तरह एक apsc में काम करने लगेगा।
तो काफ़ी जो फोटोग्राफर्स होते हैं वो ऐसा झोल कर रहे हैं आजकल कि अगर आपको सपोज़ ऐसा लग जाए कि यार मुझे तो टेलीफोटो लेंस की ज़्यादा ज़रूरत रिक्वायरमेंट होती है, अगर मैं full frame के लिए टेलीफोटो लेंस लेने जाऊँ तो बहुत ही महंगा गिर रहा है। तो काफ़ी लोग जो वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफर होते हैं स्पेशली वो लोग क्या करते हैं, वो एक जो apsc camera है उसके ऊपर इसका लेंस लगा देते हैं, full frame का लेंस लगा देते हैं, और जिसके वजह से उनको और भी मैग्निफिकेशन मिल जाता है। तो बस मैं जानती हूँ ये वीडियो थोड़ा सा हैवी है, बट ये टेक्निकल चीज़ थी और बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ थी। आपको अगर ऐसे इंफॉर्मेटिव इन डेप्थ वीडियोस चाहिए तो प्लीज़ हमारे इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें एंड कोई भी वीडियोस की रिक्वेस्ट है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में डालें, हम जल्द से जल्द उस पर भी एक वीडियो बनाएंगे। साथ ही साथ आपको इंस्टाग्राम पे हमको कनेक्ट करना चाहिए, काफ़ी सारे ग्राफिक्स, टिप्स, ट्रिक्स बहुत सारा कुछ डाला है, तो प्लीज़ वहाँ पे चेकआउट कीजिए। एंड अगर आपको ऐसा ही एक इन डेप्थ फुल कोर्स चाहिए, ये 10-10 15-15 मिनट के वीडियोस है, पर साथ ही साथ अगर आपको घंटों तक पूरी फोटोग्राफी स्टार्ट टू एंड जाननी है तो आप एक फोटोग्राफी कोर्स कर सकते हो, जो आप ये नंबर पर डायल करें और आपको उसकी सारी डिटेल्स मिल जाएगी। Bye then, thank you so much, see you soon.